इसराइल हमास युद्ध के बीच एक बार फिर से मिसर की राजधानी काईरों में युद्ध रोकने के लिए कवाया तेज हो गई है इसराइली पीम बेंजमिन नेतनियाहू ने बाच्चीत के लिए शिनबेट के मुख्या को मिसर भेजा है वहीं अमेरिकी खूफी एजनसी के मुख्या भी मिसर जा रहे है लेकिन इस सब के बीच इसराइली रक्षा मंतरी युद्ध गेलेंट ने अपने एक बयान में साफ कर दिया है कि गाजा में युद्ध विराम हो या ना हो लेकिन उत्री फ्रेंट पर हिजबुला के साथ लड़ाई जारी रहेगी यौफ गेलेंट का कहना है कि अगर गाजा के भीतर युद्ध विराम हो भी जाता है तो भी इसराइली सेना हिजबुला से लड़ती रहेगी गेलेंट के इस बयान के बीच हिजबुला ने इसराइल पर अभी तक का सबसे बड़ा हमला किया है हिजबुला का कहना है कि उसने उत्री इसराइल के उपर 7 जुलाई 2024 को 100 से ज्यादा रॉकेट दाग दिये जिसकी वज़ा से करीब धाई लाग सेटलर्स को सुरक्षित जगों पर छिपना पड़ा हिजबुला का दावा है कि इन हमलों की वज़ा से कबजे वाले कई इलाकों में लगातार हवाई साइरन बजते रहे वही न्यूज अजेंसी एक्सियस का कहना है कि इस हमले में अमेरिका का एक नागरिक भी गंभी रूप से घायल हुआ है न्यूज अजेंसी ने एक अमेरिकी अधिकारी के हवाले से ये खबर दी है एजनसी के मुताबिक ये अमेरिकी नागरिक लिबनानी फिलिस्तीन बॉर्डर के करीब था जहाँ पर इसराइल की एक सैन ने चौकी थी और इसी पोस्ट पर हिजबुला ने एक एंटी टैंक मिसाइल दागी जिसकी चपेट में ये अमेरिकी नागरिका गया लेकिन ये बात अभी साफ नहीं हुई है कि युद्ध परभावित इलाके में ये अमेरिकी नागरिक आखिर कर क्या रहा था इसको लेकर इस्राइली न्यूस चैनल 12 के मुताबिक हिजबुला ने दोपहर करीब दो बजे एक एंटी टैंक मिसाइल जारिद बेस परदागी थी जिसकी चपेट में ये अमेरिकी नागरिका गया था इसके अलावा इस हमले में तीन और लोग घायल हुए हैं जिन में से दो की हालत गंभीर बताई जा रही है रिपोर्ट्स के मुताबिक साथ जुलाई को हिजबुला ने करीब 9 हमले किये उसने अल रहप साइड और निम्रा बेस पर एक हमला किया यहाँ पर हिजबुला ने इसराइली सेहनिकों पर कत्यू शार रॉकेट दागे हैं इसके अलावा सुबह 11 बज कर 50 मिनट पर अल बगदादी साइट पर हिजबुला की तरफ से रॉकेट दागे गए इसके साथ ही माउंट जर्माक में मैरन बेस पर भी हिजबुला ने कई कत्यू शार रॉकेट से कहर बर पाया है हिजबुला का दावा है कि इस हमले में IDF के एयर सर्विलांस और एयर ऑपरेशन मैनेजमेंट यूनिट तबाह हो गई है और इस हमले के तुरंद बाद हिजबुला ने बिरकत रिशा साइट पर इसराइली सैनिकों की पहले तो निगरानी की और फिर उसके बाद उनके ऊपर कई गाइड़िट मिसाइलों से हमला कर दिया हिजबुला का दावा है कि इस हमले में आईडियाफ के कई जवान या तो घायल हुए है या फिर उनकी मौत हो गई और इस हमले के बाद दोपहर को हिजबुला ने बयात बिलिदा साइट पर भी धड़ा धड़ कई रॉकेट्स दागे हैं और इस हमले के साथ ही आईलेट बैरेक्स पर आईडियाफ की नई गठित की गई एक्क्यानवी ब्रिगेट के हेड़कौर्टर को भी हिजबुला ने उड़ा दिया हिजबुला का कहना है कि उसने लिमन सैने अड़े पर भी एक बार में कत्यूशा रॉकेट्स का पूरा जथा फायर किया है और इस अटैक के बाद हिजबुला के लड़ाकों ने कबजे वाले सीरियन गोलन में माउंट हेर्मन पर भी लंबी दूरी के ड्रोन से हमले किये झाल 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 झाल